आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ Hello everyone यहाँपे Definite Integral का एक प्रब्लम दिया है हम उसको Solve करेंगे यहाँपे दिया है कि Evaluate Integration 0 to Pi by 4 dx by Cos2x प्लस 4sin2x तो इसको Solve करने के लिए पहले Equation को जो Function दिया है इसको तरह Simplify करना पड़ेगा फिर Method of Substitution का अप्लाई करेंगे तो पहला Part क्या है हमें यहाँपर Denominator और Numerator दोनों पर ही Cos2x से Divide करना पड़ेगा तो यह Equation क्या हो जाएगा Limit जो है अभी के लिए वह ही रख रहे है हम 0 to Pi by 4 बस यहाँपर उपर Cos2x से Divide करेंगे तो हमें क्या में लेगा 6²x dx और नीचे भी Cos2x से Divide कर रहे तो Cos2x को Cos2x से Divide करेंगे तो 1 और यहाँपर 4 को ऐसी रखेंगे Constant Sin2x को Cos2x से Divide करेंगे तो 10² तो यह Form आगे अब हमें Replacement करना है Substitution करना है तो Substitution का जो यहाँपर Function ले रहे है वो क्या है Z को हम 10x ले रहे है तो हमें यहाँपर Differential Form को Change करना पड़ेगा और Limit को भी तो यहाँपर Differential Form ले ले लेते है तो Differential Form यहाँपर DZ is equal to 6²x Dx यह Form आ गया है अब हम 6²x को जगा यहाँपर Dx Change कर सकते है 10x के जगा Z प्रेस कर सकते है तो यहाँपर हमें क्या Change करना है Limit को तो Limit क्या था X किसमे Change होगा Z में अपर लिमिट और लिमिट क्या था 0 से लेके 5 by 4 तक तो 0 से लेके 5 by 4 अब 0 के लिए क्या value मिलेगा हमें यहाँपर 10 0 हो गया तो 1 sorry 0 10 0 का value 0 तो Z 0 से ही स्टार्ट होगा अब 10 5 by 4 that is 1 तो 0 से लेके 1 तक अब हम जहाँ जहाँ रिप्लेस कर सकते वहाँ वहाँ रिप्लेस करते ही तो लिमिट कहाँ से कहाँ तक 0 से लेके 1 तक हम देख सकते कि 6 square x dx का value क्या है 2 पर आगया d z और निचे 1 प्लास 4 यहाँपर क्या है 10 x का whole square 10 x मांतलब z that is z square अब यहाँपर क्या solution लेंगे हमें यहाँपर formula पता होना चाहिए यहाँपर formula concept लए होगा अगर दिया है हम दूसरे प्रेंसे करते है अगर integration form ऐसा दिया है कि a to b integration का definite integral होना यह ज़रूर नहीं है dx by a square plus x square दिया है तो इसका integration form क्या होगा 1 by a 10 inverse x by a हम यहाँपर इस limit को हटा देते यह normal integral के लिए भी होगा यहाँपर सिफ integration दिया हुआ है dx by a square plus x square तो उसका हम लिखेंगे 1 by a 10 inverse x by a यह हमारा 10 inverse का form है तो यहाँपर भी same apply होगा यहाँपर x का value क्या है 2z क्योंकि यहाँपर 4z square है यहाँपर एक और बार change कर लेते हैं 0 to 1 d z 1 square plus 2z का whole square अब एक चीज़ हमें यहाँपर देखनी होगी कि यहाँपर जो indication लिख form था वो था dx था उपर और नीची भी x square था पर यहाँपर थोड़ा changes है कि d z है और नीचे 2 z है तो हमें यहाँपर d z को d of 2z बनाना है तो हम यहाँपर देख लेते हैं कि d of 2z क्या होता है तो d of 2z actually हमें क्या देता है 2 d z तो हमें यहाँपर 2 d z होना जरूरी है तब ही हम integration को solve कर सकते हैं तो यहाँपर 2 d z लाने के लिए हम यहाँपर forcefully एक 2 multiply करते हैं तो यहाँपर half multiply हो जाएगा इसको equal करने के लिए तो half और 2 multiply होके कर जाएगा तो हमें उपर का ही equation मिलेगा पर यह 2 d z हो गया तो इसको हम इस formula के साथ apply कर सकते हैं अब यहाँपर formula apply कर देंगे तो क्या मिलेगा half इसके लिए तो था ही बाई 1 अब इसके उपर पूरे जो टर्म से इसके उपर आपर लिमिट लगेगा 0 से लेके 1 तक का तो यहाँपर constant जो जो टर्म है वो बाहर आ जाएगा आप बाहर आ गया हमारे पास कह़एगा है 10 inverse 2 z तो 10 inverse 2 z के उपर प्लेस करेंगे 0 प्लेस करेंगे तो हमें क्या मिलेगा 10 inverse 2 minus 10 inverse 0 तो 10 inverse 2 को प्लेस करेंगे पहले तो 10 inverse 2 का value हमें exactly पता नहीं है यह around कुछ भी आएगा तो हम ऐसे रखेंगे क्योंकि 10 inverse 0 का value 0 हो जाएगा तो यह तो कट जाएगा तो हम इसको ऐसे ही रहत देंगी, तो आएगा half 10 inverse 2, यह हमारा solution हो गया, जो हमां integration दिया हुआ था, इसका solution होगा half 10 inverse 2, thank you.